हेलो गाइज वेल्कुम तो दिस न्यू वीडियो और पहले तो मैं आप सभी से सौरी बोलूँगा कि पिछले हफ़ते जो न्यूज वीकली की वीडियो है वो आनी पाई आप लोग वेट कर रहे थे काफी लोग वेट कर रहे थे और मुझे पता है कि काफी लोग ने मेसेज़ भी किये थे कमेंट भी किया था लाइट के चैट में बताया थे कि वीडियो कहा है हम बेट करने बट वही बात है कि I was not at home and पिछले हफ़ते I was traveling सो इस चक्कर में वो वीडियो आनी पाई जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हिट सब्सक्राइब बटन जब आप सब्सक्राइब करो कि चैनल को तभी बहुत मजा आएगा जब आप लाइश्रीम पर आओगे तो अपनी सबसे पहली बड़ी बीडेट आते हैं वो डिरेक्ली गेम के अंदर आते हैं चाहे वो अपडेट से कोई बग आ जाए गेम में और कॉम्मेटेटिव मैंच मेकिंग जो है वो बिगड़ जाए बिकॉस यूनों अगर मानलो कोई नया एजेंट आता है कोई नया मैप आता है उसके साथ बहुत सार सर्वर्स हैं तो जो भी प्लेयर्स हैं जिनको नए अपडेट और नए चीज को खेलने में इंट्रेस्ट है वो टेस्ट सर्वर डाउनलोड कर सकते हैं उस टेस्ट सर्वर पे वो अपडेट को सबसे पहले एक्स्पीरियंस करेंगे खेलेंगे और अपने फीडबैक को और सोर्सेज से पता चला है कि वाल्लेंट मोबाइल भी आने वाला है 2021 में 2021 में यह चीज किसी को नहीं पता है बड़ जो भी डाफ किवे जो डटा माइनर से निकाला है गेम की फाइल से उनको पता चला है कि एक मोबाइल वर्जिन पर काम हो रहा है अगर आप इन सब चीज जो कि Valorant के top 100 players in Asia में उसका नाम आया है अब आप सोच रहे हो एक कौन सा प्लेयर है तो he's a former Counter-Strike player जिसका नाम है Mohit Vankle and उसका निकनेम Spawn है मैंने उसके साथ भी Counter-Strike खेला हुआ है he's a very good player, very talented player और अब आप सोच रहे हो के कि बहुत सारे top teams और बहुत सारे Indian teams भी top में आती है तो जो Valorant ने चार्ट निकाला था top 100 players of every region like Asia, North America, Europe तो उसमें हर region के top 100 players के नाम थे उसमें एक Indian player था जिसका नाम है Mohit Vankle now this is a remarkable achievement and I hope अब जब Indian servers आ चुके हैं और जो भी हमारी demands थी and जो भी मतलब you know हमारे लिए best होना है वो होगा उसके साथ साथ India और आगे जाए and ऐसे बहुत सारे players you know top 100 के list में आएं तेश का नाम रोशन होगा and they will get to represent India in the world tournament so अब हम बात करते हैं अपनी तीसरी बड़ी ख़बर के बारे में तो जो तीसरी बड़ी ख़बर है वो है PlayStation 5 से related तो PlayStation 5 ने अपना Indian price launch कर दिया है अब जितने भी लोग हैं आप में से उनको लग रहा था कि PlayStation 5 अब आने नहीं वाला PlayStation 5 कब आएगा PlayStation 5 की क्या pricing होगी बहुत सारे comments और बहुत सारी लोग ये सवाल पूछ रहते हैं तो PlayStation ने officially announce कर दिया है कि PlayStation 5 का क्या price रहेगा तो जो digital edition है उसका price रहेगा 39,999 और साथी साथ जो disc version है उसका price रहेगा 49,999 जी हाँ दोस्तो 40,000 और 50,000 रुपए का launch हो रहा है which I feel is a good price मैं तो personally purchase करूँगा the digital version क्योंकि digital version is in fact very handy आपको discs लेकर नहीं चलना है आपको के पास अच्छा internet connection है आपने सीधा first day डाउनलोड कर लिया CD आने का वेट नहीं कर रहे हो तो personally I feel मैं digital version purchase करूँगा आप भी comment section बताओ आप कौन सा purchase करोगे I know कि बहुत साही लोगों ने मुझे बताया थे कि डिस्क को आप future में बेच भी सकते हो बट नहीं यार एक बार गेम खरी ली तो मैं बात में कभी खेलने का मन करें तो बेच दूँगा तो फिर नहीं खेल पाऊंगा तो इस लिए digital version is my choice आप बताओ आपकी क्या choice है and why do you want to buy that version so guys अब हम बात करते हैं Gaming World की एक और बड़ी ख़बर के बारे में तो UbiSoft का जो latest Gaming AAA title है उसका नाम Watch Dogs Legion है वो launch होने वाला है 29th of October आज से 4-5 दिन बाद तो भाई सहाब Watch Dogs Legion जब तक आप ये वीडियो देखोगे में भी आचुका होगा या में भी आने वाला होगा I'm excited for Watch Dogs Legion ट्रेलर हमने देखे हमने gameplay वीडियो देखी हमने बहुत कुछ देखा mind you I'm excited for this game and I can't wait to you know play this game and stream it on the first day आप लोग बताओ आप लोग कितना excited हो Watch Dogs Legion को लेके मैंने Watch Dogs 1 पूरी पार करी थी खेला था बहुत अच्छी थी Watch Dogs 2 उतना मज़ा नहीं आया था but it was nevertheless a good game but I was expecting a lot from Watch Dogs 2 अब Watch Dogs Legion आ रही है देखते हैं Watch Dogs Legion कितनी अच्छी निकलती है और कितना बढ़िया गेम होता है तो जितने भी Doom franchisee के fan है उसका latest game जो Doom Eternal है उसका एक नया DLC आया है और इसी के साथ साथ इस game के जो campaign को उन्होंने और extend कर दिया है और इसमें काफी नए modes आड़ किये हैं और ये जो DLC है इसका नाम है The Ancient Gods Part 1 और इसके बाद इसका Part 2 भी आएगा आप लोग जाके खरीच सकते हो को खेल सकते हो Doom Eternal का नया DLC I completed this game on stream बहुत फना था बहुत मज़ा आया था उस game को खेलने में and I can't wait to play that game play the DLC so all the Doom fans should go ahead and check this DLC out and you'll not regret it because मैंने ट्रेलर देखा it looks quite fun So Call of Duty और Apex Legends ने अभी रिसेंटली Halloween update अपने गेम में निकाला है और ये जो Halloween update है उसमें Call of Duty में एक Zombie Royale Mode आड़ हुआ है और Juggernaut Royale Mode आड़ हुआ है which is very fun to play मैंने उसको परसनली खेला स्ट्रीम किया it is damn exciting और उसमें बहुत ही जादा fun और Adrenaline Rush आता है जब आप मरते हो Zombie बनते हो उसके बाद आपको दूसरे players को मार के उनके अंदर से injection लेना होता है और उस injection को जब आप लगाते हो दो injection आपको लेने पड़ते हैं फिर आप वापिस human बन जाते हो which is actually very fun to play और मैं आपको recommend करूंगा कि जाओ खेलो और Apex Legends में Fight or Fright Mode आड़ हुआ है जिसमें कि Shadow Squad बहुत ही fun mode आड़ हुआ है आप जब जाओगे तो आप Revenant की जैसी ultimate होती है वैसे ही आप Shadow Squad बन जाएगा आपका और उसके बाद आप किसी से फाइड लोगे इट्स फन जो जितना मैंने ट्रेलर देखके experience किया है काफी अच्छा लग रहा था आप भी जाओ Apex Legends में ड्रॉप करो और देखो कि कितना fun game mode है और साथी साथ Apex Legends ने काफी cool skins निकाली है The New Resurrected Skins इनका नाम है So yeah, it looks very fun and I would recommend you to check the Halloween update of both these games out तो guys, अब हम बात करते हैं PUBG की तो PUBG ने recently अपना जो नया map है उसको launch कर दिया है गेम में इसको TPP रखेंगे बट इनोंने TPP और बहुत सारे यूजर्स का feedback और ट्वेटर पे आउट्रेज देखा PUBG फैंस का कि भाई आप TPP उसको launch कर रहे हो आप सिर्फ एक certain market को cater कर रहे हो हमाई तो आपको परवा ही नहीं है तो काफी लोगों का उनको feedback मिला पर ट्वेटर पे जिससे की उन्होंने पारमो में FPP मोड भी launch के साथ चालू कर दिया है तो यह जो मैप है यह डाइनमिक मैप है मतलब इसमें चीजें और जगें चेंज होती रहेंगी अपडेट होती रहेंगी and you'll find something new every time और बहुत ही fun लग रहा है but actual में you need to drop in the game and check Paramo out but I feel like PUBG needs to still work a lot on their basic stuff जिसके बारे में हमने अभी especially Call of Duty Warzone versus PUBG की वीडियो में बात करी थी and I feel like जितना मैंने देखा gameplay और जितना मैंने experience किया बाकी लोगों से पूछ के कुछ भी जादा वैसे changes आए नहीं है and the game is almost the same बस एक नया map added हो गया है so yeah if you are a PUBG fan you can go ahead and check the new map out so guys अब हम बात करते हैं Twitch की तो Twitch पे कुछ दिन पहले US की एक politician ने streaming चालू करी जिनका नाम है Alexandria Ocasio-Cortez and उन्होंने बहुत बड़े बड़े Twitch के streamers के साथ collab किया and अपने पहले दिन stream किया जिसमें उनको साड़े चार लाख से भी जादा की विवर्शिप मिली and I feel like they are exploring new possibilities to get the votes out of new generation, young generation, out of gamers and पदा नहीं like maybe this could be a thing in India also like कोई मंतरी या कोई या कोई बड़ा politician यहाँ पर Dynamo, Mortal, Carry, Scout इनके साथ collab करे और votes ले, इंडिया में भी ऐसा कुछ हो सकता है, maybe you know कोई बड़ा politician, कोई बड़े streamers के साथ collab करे और फिर you know बहुत सारे लोग, जो non-gamers है वो भी gaming की तरफ एट्राक्ट हों और you know YouTube पे जाएं या कोई और platform पे जाएं जहां पर you know बड़े streamers मौझूद है so it will be fun to watch in India also अगर ऐसी कोई चीज होती है, बट ये एक initiative US में हुआ, अब देखते हैं कि इंडिया में ऐसा कब होता है, तो guys आप बताओ आपको क्या लगता है, आप कौन से politician को अपने favorite streamer के साथ देखना चाहते हो, कोई जोड़ी बताओ, मान लो आप तनमे भट के साथ मोधी जी को देखना चाहते हो, किसी और politician को किसी और बड़े streamer साथ देखना चाहते हो तो comment section में बताओ, आपकी क्या राय है, कौन सी जोड़ी हिट होगी अगर ऐसा कोई collab होता है तो guys, अब हम बात करते हैं इंडिया की सबसे बड़ी जो game launch होई है उसके बारे में Raji and Ancient Epic, जी हाँ दोस्तों, आप सोच रहे होगे ये game के बारे में अब हम क्यों बात कर रहे हैं क्योंकि ये तो already launch हो चुकी है तो guys, ये जो game launch होई it was a very huge success and बहुत ही जादा overwhelmingly positive response आया है from community and from all the gamers in India and outside India also, जिनको ये game बहुत पसंद आई, तो I feel like India has a lot of potential to create such games and ऐसी games future में और भी निकले, तो बहुत अच्छा लगेगा, वर्ल लेवल पे you know, इंडिया को देखा जाएगा कि इंडिया में भी इतने अच्छे अच्छे games develop हो सकते हैं, पैसा invest होगा और हम बहुत सारे इंडिया की culture इंडिया की stories और maybe not just culture and not just stories उनके अलावा भी बहुत चीजों के बारे में हम game देख सकते हैं, इंडिया में developed So guys, अब हम बात करते हैं अपनी last news की तो जो last news है, वो है इंडिया के कुछ बड़े streamers move कर रहे हैं from YouTube to Facebook जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना है मैंने अभी recently follow कर रहा था कुछ streamers तो जैसे की Robo, जैसे की Void तो उन्होंने अपने channel पे अपडेट डाला है की आपको क्या लगता है? Is Facebook Gaming a viable option to stream on? क्या ये step सही है? क्या आप लोग Facebook को एक live streaming platform के तौर पे देखते हो? क्या आपको लगता है future होगा? comment section में बताओ मैंने भी Facebook पे अभी कुछ time पहले test streams करी थी देखने के लिए कि कैसा response आता है? मुझे भी platform as a platform देखा जाए तो अच्छा लगाता features बहुत अच्छे अच्छे हैं but I still feel की Facebook is lacking on certain points, certain aspects which if they make it better, it will actually compete YouTube and Twitch so yeah, comment section में बताओ आपको क्या लगता है आप अगर content creation की शुरुआत कर रहे हो क्या आप Facebook को अपना platform चुनोगे as a live streaming तो चलो guys, thank you so much for watching ये थी इस हफते और पिछले हफते की मिला के कुछ बड़ी ख़बरें जो की gaming world में हुई जो मुझे लगा आप लोग तक पहुचनी चाहिए और आप लोग को बताना चाहिए अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज सब्सक्राइब करना इस चानल को और इस वीडियो को शेर करना अपने दोस्तों के साथ अगर आप इस वीडियो को शेर नहीं करोगे तो ये कुछ limited लोगों तक ही पहुच पाएगी बट इस चीज का main motive है और लोगों तक पहुचना ये news और ऐसे लोगों तक पहुचना ये news और ऐसे लोगों तक पहुचना जिनको gaming में it interest तो है बट उनको पता ही नहीं चलता कि हो क्या क्या रहा है इंडिया में और इंडिया के बाहर गेमिंग से related बहुत सारी चीज़ें जो होती रहती है उन तक पहुचती नहीं ये खबरें नहीं पहुचती है अब रहती है तो आप पहुचती है ये तो प्लीज शेर दिस वीडियो और यह लाइक करो कमें प्रश्चीन पर आपको कॉंसी नियूस सबसे दाद एक्साइटिंग लगी और आप किस चीज के लिए सबसे दाद एक्साइट हो प्लीज सक्षास बाइखेशक वाची सकती है बद्यूल दूच्ट च्षा करूंत च्टार्श पींद जाते लिए थावस्ट्ट्ट्ट में कर दो क्या अएक व्यूस्टी में खीडियोनियू स्बस्ट पल्च्ट्ट्ट्टल शर्टी स्ट्ट्टेस क्या कर दूआते हैं दे